5 मई 2023 को लगने वाला है चंद्र ग्रहण। देश भर में कहां-कहां दिखाई देगा, जानिए सूतक काल और सब कुछ। सूर्य ग्रहण के बाद साल का पहला चंद्र ग्रहण बैसाख माह की पूर्णिमा तिथि को लगने जा रहा है। साल का यह पहला चंद्र ग्रहण 5 मई को लगेगा। आपको बता दें कि 15 दिनों के अंतराल पर यह साल 2023 का दूसरा ग्रहण होगा। इसके पहले 20 अप्रैल को साल का पहला सूर्य ग्रहण लगा था। इस ग्रहण को भारत में नहीं देखा जा सका था। अब बुद्ध पूर्णिमा के दिन साल का पहला चंद्र ग्रहण लगेगा। यह ग्रहण एक उपछाया चंद्र ग्रहण होगा, जिसमें चांद की सतह पर धूल भरी आंधी के रूप में नजर आएगा। आइए जानते हैं कि साल के पहले चंद्र ग्रहण का समय, सूतक काल और इसे कहां-कहां पर देखा जा सकेगा। भारत में क्या दिखेगा चंद्र ग्रहण? खगोल वैज्ञानिकों के अनुसार साल का पहला चंद्र ग्रहण यूरोप, एशिया के ज्यादातर हिस्से, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, प्रशांत, अटलांटिक, अंटार्कटिका और हिंद महासागर में दिखाई देगा। जहां तक भारत में इस चंद्र ग्रहण के दिखाई देने का मामला है तो ज़्यादातर खगोल शास्त्र के जानकारों और हिंदू पंचांग की गणनाओं के आधार पर यह चंद्र ग्रहण भारत में नहीं दिखाई देगा। लेकिन टाइम डेट डॉट कॉम के अनुसार भारत के कुछ हिस्सों में इस चंद्र ग्रहण को देखा जा सकता है। कब से शुरू होगा चंद्र ग्रहण? साल का पहला चंद्र ग्रहण भारतीय समय के अनुसार 5 मई को रात आठ बजकर चवालीस मिनट से शुरू हो जाएगा, जो आधी रात यानी एक बजकर एक मिनट तक चलेगा। ग्रहण का उच्चतम काल रात दस बजकर बावन मिनट पर होगा। यह एक उपछाया चंद्र ग्रहण होगा। साल का पहला चंद्र ग्रहण उपछाया चंद्र ग्रहण होगा। खगोल विज्ञान के अनुसार जब सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी आ जाती है तो तब ये तीनों एक सीधी लाइन में कुछ देर के लिए आ जाते हैं। इस घटना को ही चंद्र ग्रहण कहते हैं। जब पृथ्वी की परछाई सीधी चंद्रमा पर न पड़े तो इसे उपछाया चंद्र ग्रहण कहते हैं। भारत में सूतक काल मान्य होगा कि नहीं? धार्मिक नजरिए से जब भी उपछाया चंद्र ग्रहण लगता है तो इसको ग्रहण की श्रेणी में नहीं रखा जाता। ऐसे में इस चंद्र ग्रहण का सूतक काल मान्य नहीं होगा। आपको बता दें कि सूर्य ग्रहण होने पर ग्रहण शुरू होने से 12 घंटे पहले सूतक काल आरंभ हो जाता है, जबकि चंद्र ग्रहण होने पर 9 घंटे पहले सूतक शुरू हो जाता है। सूतक काल में किसी भी तरह का शुभ काम और पूजा पाठ नहीं किया जाता। सूतक की समाप्ति के बाद ही सभी तरह के धार्मिक कार्य दोबारा से शुरू होते हैं। अगर आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर लेना। अगर आप आगे भी ऐसी ही वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जय श्री राम।